नमस्कार आदाप सरहत के दोरुक के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तक्बाल है आए सबसे पहले निज़र डालते हैं सुर्खियों पर गिलगित बलतिस्तान के लिए नए पैकेज का ऐलान, ऐलान के साथ ही तेज हुई इसकी मुखालफत बगबुजा कश्मीर में खेती से मूँ मोड रहे हैं काश्टकार और वादी में इस कुरी बच्चों के लिए माशलाट के तर्वियती क्याम का इनिकाद कई दिनों तक चली सियासी उठापटक के बाद आखिरकार गिलगित बलतिस्तान के लिए नए पैकेज का ऐलान हो गया है लेकिन नया पैकेज अपने साथ लेकर आया है नई मुसीबतें और नए तनाजे अवाम का कहना है कि पाकिस्तान हुकूमत नए पैकेज में इलाके के लोगों को कुछ दिया नहीं बलकि जो थोड़े बहुत इख्तियारात यहां की नाम नहाद हुकूमत और अवाम को मिले थे वो भी छीन दिया पाकिज के अलान के साथ ही इसके मुखालफत तेज हो गई है एक खास बात जो देखने में आ रही है वो यह है कि इस मुद्दे पर हिजमे मुखालिब जमाते भी कौम परस्तों के शाना बशाना पैकेज की मुखालफत में उतराई है और इन्हें अवाम का भरपूर ताउन मिल रहा है गिल्गत बल्तिस्टान Outer 2018 यानी इस खिते के लिए नया पैकेज पाकिस्तन हकूमत ने पैकेज का ड्राफ तैयार करते हुए इsसे यही नाम दिया है इस पैकेज की आर्ड पे इस खिते को पूरी तरह बेख त्यार बना दिया है पाकिस्तान ने पैकेज के अमल में आने के साथ ही जो मामूली इख्तियार मिले भी थे उससे च्छीन लिया गया है सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान के वजिर अजम को कुल मुखतार बना दिया गया है पैकेज के आर्टिकल 41 के मताबिक इलाके से मुतालब का जो भी फैसला वजिर अजम लेगा उससे किसी भी महाथ पर किसी भी अदालत में हर्गिस चैलिंज नहीं किया जा सके है ये बात गिल्गित के गहरतमन्द अवाम को हर्गिस कबूल नहीं है ये इसलाहाती पैकेज 2018 के नाम पे जो जादती हमारी कौम के साथ गिल्गित बल्द स्थान की कोंक के साथ हो रही है हम इसकी पुर्जब मधब मत करते हैं और इस ओरर को हम मुस्तर्जब करते हैं ये टोटली हमारी कौम को गुलाम से गुलामतर बनाने किये, कोशिश की जा रही है जब मेरा कोई मेंबर, जब मेरा वज़िर आला गवर्नर वज़िर आजम पाकिस्तान की नखाप के लिए वोट कास्ट नहीं कर सकता तो वजिर आदम पाकिस्तान किस एक्तियार के तेहत या इसलामबाद में बेटकर गिलगत बलतिस्तान के फैसले कर रहा है पाकिस्तान ने जिस किसम की फैसले अभी तक किया है वहाँ दो नमबर जच लगाते हैं और वो दो नमबर फैसले करता है सियासी लोगों को पकड़ पकड़ के 30-30 साल, 25-25 साल सजाएं देता है, यह कोई इन्सानियत है गिल्गत बलतिस्तान और्डर 2018 के आर्टिकल 60 की कॉलम 4 के मताबिक अगर पाकिस्तान का वजीर आसो गिल्गत बलतिस्तान से मुतलिक कोई गानून बनाता है तो इससे मकामी एसेंबली से पास कराना हर्गिज जरूरी नहीं होगा इसके अलावा अगर मकामी एसेंबली या काउंसल कोई गानून बनाती है तो पाकिस्तान का वजीर आसो जब जाए बिना कोई वज़े बताए इससे फारी तोर पर खारिज कर सकता है सिर्फ जहीने को बलके पाकिस्तानी वजीर आसम को मन माने टेक्स लगाने की भी खुली छूट दी गई है आर्टिकल पैसर के मताबे पाकिस्तानी वजीर आसम कैसे भी टेक्स नाफिस कर सकता है जहर से बात है कि ये पूरी तरह से मन माना फैसला है जी ये तो सतर सालों से उस अलाके के सान जो कुछ हो रहा है सब के इलुम में है बदबख्ती है कि पॉलिटिकल वर्कर जितने भी है वो पाकिस्तान के मक्तलिफ सियसी जमातों में बैठके हर आने वाले को जो है वो एक होशामदीत कहते है जैसे प्यपस पार्टे वालों ने कहा जनाब वाली बटो की हुकूमत आएगी बेनजिर कि आएगी तो जनाब यहां पर सोबबनेगा तो ये बनेगा लोगों को जो है वो बेखुब बनाया और बाट में वो एक आर्डर दे दिया और फिर खुद कहते है अभी जो है वो ठीक नहीं है फिर मुस्लिम लिग वालों की ये हालत है मुस्लिम लिग तो उसका कोई रिकार्ट में भी नहीं है कि गिल्गत बलतिस्तान के सांद दुका उसके सांद जो है ना फराड और इसी तरह करते हुए उनका वक्त जाय क कर रहा है और कुम के नौजवानों के अंदर भी गलत चीज़े अपहलाए जाती है। पनाना मकामी अवाम की पुरानी मांग थी जिससे नजर अंदाज कर दिया गया है। पाकिस्तान की तरफ ही होगी। यह हमने नहीं कहा था कि हमें गुलाम बनाएं। लेकिन उसके बराक सतर साल से हमें गुलामी में रखा गया। आडरू पे टरकाया गिया, सबसेडीस पे टरकाया गिया, मुस्लिम लीग नून की हुकमत एक और ड्रामा हमारे साथ खेलने जा रही है। इसलाहाती आडर 2018 के नाम से तो इस इसलाहाती आडर में जितनी भी वो हमारे लिए क्या कहते हैं इसलाहात लाना चाहें इसको हमने मुस्तरत किया, गिलगित बलतिस्तान की आवाम ने मुस्तरत किया। अब जबकि पैकेज का ऐलान हो चुका है, इनके चेहरे से हवाईया उट रही हैं। लेकिन फिर भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग यानि पी-म-ल के रहनमा इससे अवाम की भलाई के लिए तारीखी पैकेज खरार देने पर तुले है। हालान की अवाम की फुली मुखालफत इस बात का वाज़ इशारा है कि उन्हें ये पैकेज हर्गिस पसंद नहीं और उन्हें इसे खुलामी की बू आ रही है। सलब की गई है तो ऐसे मैं ये जो गिल्गित बल्तिस्तान का अपोजिशन इताथ लिजिसलेटर इसम्बली के अराकीन मुखलिफ जमाती सियासी जमातों के आकाबरीन जो यहां जमा हुए हैं तो हम इनके शाना बशाना है। सियासी और मजभी जमातों से तालुक रखते हैं और इन्शालला कर हम अपने यहुद के साथ मिलके जो पाकिस्तान के पारिमें ने उसके सामने हमारे हुकुक के खलाब वर्जी होने और हुकुक को दबाने के हवला से इहतिजास रिकार्ड कराएंगे। जिलगत बलतिस्तान के मुतनाज़ पैकेज का इलान करके पाकिस्तान ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि उसे अवाम की फलाओ बेबूद से मतलब नहीं है। उसका इरादा तो बस यहां के अवाम को भुलाम बनाए रखना है। यहां के वसाइल पर खब्जा बर्गरा रखना है। इसके लिए वो कभी पैकेज का दिखावा करता है। गभी सियासी ड्रामा रचाता है तो कभी उन पर जोर जबरदस्ती करता है। अब बात इसकूली बच्चों के लिए शुरू किये गए मार्शल आर्ट की। मार्शल आर्ट एक ऐसा खेल है जिसे हमेशा से ही सेहत मंद रहने और अपना दिफा करने के लिए बेहतरीन जरियार माना जाता रहा है। मार्शल आर्ट या जूडो करांटे सीख करना सिर्फ इनसान अपना दिफा भरपूर तरीके से कर सकता है बलकि वो बुरी आदतों से भी बचा रहता है। गुजिष्टा दिनों बादी में भी स्कूली बच्चों के लिए मार्शल आर्ट के तर्वियती कैम्प का इनेकात किया गया। जिसका मकसद नई नसल को मशगूल रखना और उनके अंदर डिसिप्रिन पैदा करना है। टेकनलोजी के इस दाओर में बच्चे इंटरनेट की दुनिया में इस कदर मगन हो चुके हैं कि वो जहनी और जिस्मानी सलाईटों को निकारने वाली सरगरियों से बिलकुल ही दूर हो चुके हैं। लेकिन गुजश्टा दिनों खिते में बच्चों को मशगूल रखने और उन्हें अपना दिफा करने के लिए मार्शल आर्ट के एक नए फार्म जीट कुन्दों की तर्बियत दी गई। इस रवायती खेल के जर्वे बच्चों के अंदर डिसिपल्न, एतिमाद और हिम्मत पैदा करने की एक नए पहल की गई है। जिसमें करीब 200 बच्चों नहीं हिस्सा लिए। यह हमें सिखा दिया आपनी सैल्फ डिफन्स कैसे करते हैं। इसका नाम जीट पुंडो है, यह बहर खेली जादी सी, मागराब कश्मीर में भी आ गई है। हमें बहुत खुशी है कि ऐसी गेम्स कश्मीर में आई है, ऐसी और गेम्स भी आनी चाहिए कश्मीर में। मार्शलार्ट या जूरो कराटे एक ऐसा खेल है, जिसको सीखकर ना सिर्फ इनसान अपना दिफा भरपूर तरीके से कर सकता है, बल्कि वो बुरी आदतों से भी बचा रहता है। क्यूंकि आज की नौजवान नसल नशे की आदी होती जा रही है और इस खेल के जरीए नौजवानों को इस बुरी लानत से पाहर निकाला जा सकता है। इसके साथ ही इस खेल के इनकाद का एक मकसद ये भी है कि इमसाल जुमो कश्मीर की स्कूल के टीम नैशनल लेवल पर खेलने के लिए जाएगे। इसी मुनासिबत से ये तैयारियां आज से ही शुरू कर दी गई है। कहते ही शुक का कोई मूल नहीं होता। और महारत हासल करने के लिए उम्र की कोई कैद मुताइन नहीं। अब जरा इस नन्ही सी बच्ची को ही देख ले जो अभी सिर्फ चंद साल की है। लेकिन मार्शल आर्ट सीखने के लिए कलासिज लेना शुरू करती है। जी हाँ इस नन्ही बच्ची की मार्शल आर्ट सीखने की दिल्चस्पी बचा रही है कि खिते में मार्शल आर्ट के इस नए अंदाज की कितनी मकबूलित है। वैसे तो हर शिक्स को अपने दिफा के लिए मार्शल आर्ट की तरबियत लेनी चाहिए। मगर खासकर बच्चीओं को तो इस अतरह की तरबियत बेहद जरूरी है। मुझे लगते एसी गेम यहाँ पर आनी चाहिए जो यहाँ पर नई-नई गेम इंटर्ड्यूस होनी चाहिए। कश्मीर को भी एक मौका मिलना चाहिए कश्मीर के भी बच्चों को मतलब पार्टिस्पेट करने का नई-नई गेम्स में। स्कूल में भी वह नहीं चाहिए, क्योंकि पढ़ाई के साथ साथ स्पोर्स भी बहुत जरूरी है। इस तरह की सरगर्यूयु से बच्चों की जहनी और जिसमानी नशुननमा होती है। तिबी महरीन भी ये मानते हैं कि घर से बाहर निकल कर खेलने वाले बच्चे मुक्तलिफ चीजों को देखते हैं और परखते हैं जिसकी वज़े से उनकी जहनी और जिस्मानी सलायतों में निखा रहाता है। इस खेल में हिस्सा लेने आए बच्चों ने खूब जम कर पसी ने बहाए और लुट्फ न्दोज भी हुए है। मौजूदा दौर सोशल मीडिया का दौर है आजकल खबरों को जानने अपने राय रखने और खबरों के तबादलाए ख्याल में ट्वीटर का खूब इस्तमाल हो रहा है। तो आईए एक निज़र डालते हैं कुछ एहम ट्वीट्स पर। सेंगे अच्छ सेरिंग ने ट्वीट किया है कि खुफिय एजिंसियों की जानिब से गिलगित बलतिस्तान की अवाम के हक के लिए आवाज बुलंद करने के एविच में उठाए गए हमारी साथ ही हसनेयन रमल अस्पताल में भरती हैं। क्या ये जरूरी है कि चीन और पाकिस्तान को एक अन्य तिबत बनाने दिया जाए। अगर नहीं तो अपनी आवाज बुलंद कीजिए गिलगित बलतिस्तान को आपकी जरूरत है। एक एलम ओफिशन ने ट्वीट किया है कि मगबूजा कश्मीर के बिंबर आर्मी कैम्प में पाकिस्तानी फौजों ने मजलूम कश्मीरी मजदूर को गोडी मार दी। जीबी पाक ने ट्वीट किया है कि हम गिलगित बलतिस्तान ओर्डर 2018 को खारिच करते हैं ये इस खित्ते के खिलाफ है और हम ऐसे मजाग बरदाश्ट नहीं करेंगे तब दीलियों के नाम पर हो रहा मजाग रोका जाए। कश्मीरी पीवट ने ट्वीट किया है कि All India Council for Technical Education की जानिप से स्टार्ट अप्स और आंट्रप्रिनियोर्स के लिए राजभवन में वर्क्शॉप मुनाकित किया गया। जम्मो विरासत ने ट्वीट किया है कि रियासत में सरकारी स्कोलों को हाइटिक किया जा रहा है, सैंधीस रिमोट स्कोलों में कंप्यूटर लाप्स कायम किया जाएगा। नूरी वदात ने ट्वीट किया है कि इंटरनाशनल बॉर्डर पर पाकिस्तान की जानिप से जंगबंदी मोहाइदों की खलाव वर्जी और शेलिंग के सबब तकरीबन चार अफराद जामबहक हो गए और तीस से जादा लोग शदीद जखमी हो गए हैं जिनमें तीन बेसेफ एहलकार भी शामिल हैं जमू कश्मीर में अमन को टेरिस्तान हराना चाहता है अब वक्त हो चला है मुखतसर खबरों पर नज़र डालने का जिसमें हम आपको दिखाएंगे सरहत की दोनों तरफ की छोटी बड़ी एहम खबरे मक्बूजा कश्मीर के वजीर आजम राजा फारूख हैदर सोशल मीडिया की बढ़ती ताकत से परेशान है उन्होंने कहा है कि कुछ लोग इसके जरिये खित्ते का माहौल खराब कर रहे है ऐसे में हुकूमत कुछ अर्से के लिए इस पर बैन भी लगा सकती है मीरपुर में वाके कश्मीर हाउस में मीडिया और अहल कारों से खिताब करते हुए फारूख हैदर ने कहा कि कंप्यूटर और मुबाइल की तादत में इजाफे से साइबर क्राइम की वार्दात भी लगातार बढ़ रही है हम सोशल मीडिया पर कोई पावंदी नहीं आयद करना चाहते लेकिन अगर जरूरत पड़ी तो ऐसा करने से हम पीचे नहीं हटेंगे मुकद्दस माहे रमजान के दौरान रियासत के मुक्तलिफ बजारों में लोगों की चहल पहल बनी हुई है दुकाने, खुर्दूनी अशियां और दीगर समानों से सजूठी हैं जहां समान खरीदने के लिए लोग बड़ी तादाद में आ रहे हैं लोगों तक दीगर समान के दस्तियाबी को आसान बनाने और कीमतों को कंट्रोल करने के लिए रियासती हुकूमत पूरी तरह से मुस्तैद है रोज़ेदारों की सहरी और इफ्तार के लिए अच्छी क्वालिटी के मतंग, फल और सबजियों की सप्लाई का ख्याल रखा जा रहा है जेरात का शोबा किसी भी मुआश्टरे के लिए बेहत एहम होता है खास तोर से वो इलाके जहां आमदनी से लेकर तिजारत तक अवाम सबसे ज्यादा इसी पर मुनहसर हो लेकिन मकबूसा कश्मीर में हवा का रुख उल्टा है यहां शोबा बुरी तरह से नजन्दास हो रहा है नतीजा हर साल खेती खराब हो रही है इसके अलावा भी दीगर वजुहात से यहां खेती घाटे का सौदा साबित हो रही है और हर साल बड़ी तादात में काश्टकार खेती से मुह मोड रही है कभी वारिश की बूनों के लिए महीनों का इंतिजार तो कभी बीज और खात के लिए सालों का इंतिजार और कभी फसलों की बर्बादी के एवज में पूरी जिन्दगी का इंतिजार यह दास्तान मगबूजा कश्मीर के एक या दो काश्टकारों की नहीं बलके हजारों लाखों की है मगबूजा कश्मीर में कुछ दहाई कبل तक जरात काफी मुनाफ़े का सौदा था यहां के निश्व से ज्यादा आबादी काश्टकारी पर मुरह सिर्थी लेकिन धीरे धीरे वक्त बदलता गया हुकमरान तो पहले ही लापरवा और संग्दिल थे धीरे धीरे पुदरत भी नाराज होने लगी काश्टकारी खराब होने लगी और काश्टकार बर्बाद होते गए काश्टकारी खराब काश्टकारी खराब काश्टकारी के लिए बहुत हद तक हुकमरान जिम्मेदार है यहां हुकूमत ने काश्टकारों से वादा किया था कि उन्हें भरपूद मिगदार में पानी मिलेगा उन्हें कीडों से बचाओ के लिए जदीद तरी खाद और कीडे मार्दवाईयां दी जाएंगी लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं यहां के खेतों के हर तरफ बड़ी तादाद में जिम्मगादरों ने रुख कर लिया है कभी चरिंद तो कभी परिंदे यहां फसलों को बरबाद करते हैं और काश्टकारों के पास इससे बचाओ का कोई इन्तिजाम नहीं है यह बहुत हितरनाक जन्वार होता है यह और यह जो इस गड़ी अभी बॉला के दर माचस फैक्टिरी एक ग्राउंड के पास बहुत ज़्यादा हैं यह बहुत कसी दधाद में पाई जाएती है इस तरफ और यह बहुत हतरनाक चीज़ें इस से फसल बहुत तबाह हो रहे है माहिरीन मानते हैं कि मखबूजा कश्मीर में फलों की बागबानी यानि होटिकल चल के लिए भी काफी मौाके हैं लेकिन हुकूमती सता पर इसके लिए कोई एकदामात नजर नहीं आते इन एकदामात की गहर मौजूदगी में अवाम रिवायती काश्टकारी को नहीं छोड़ पाते अगर हुकूमत चाहे तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को हर्डी कच्चर की तरफ ले आए लेकिन हुकूमत संजीदा ही नहीं काश्टकारों को फलों की पैदावार और इनके लिए बाजार पर तवज्जो मर्कूस की जाए तो अवाम का भला होगा लेकिन पाकिस्तानी हुपरान ऐसा चाहते ही नहीं जब वो अवाम की फसलों को चिमगादर और दूसरे कीडों से नहीं बचा पा रहे तो भला नई और जदीर किसम की खेती की जानिब इन्हें कैसे रागिब कर पाएंगे मखबूजा कश्मीर में मौसम के बदलते मिजज और कीरों के जरिये फलदार दरखतों को भी नुकसान उठाना पड़ता है इन हालात में हकूमती सता पर संजीदा कारवाई ना की जाए तो काश्टकार कैसे अपने खानदान की परवरिश करेंगे अवाम का इल्जाम है कि यहां काश्टकारी के लिए जरा भी सहुलियात नहीं है फसल किसी तरहां लगा भी ली जाए तो अबवल तो इन तक पाने पहुचाने के कोई इंतजामात नहीं है ऐसा तब है जब ये खित्ता छोटे छोटे नदी नालों से आबाद है ना ही खेती के लिए कोई पॉलिसी बनती है और ना ही इस जानिब गुजिश्टा बर्सों में कभी कोई ठोस पहल की गई रही बात काश्टकारों की तो काश्टकार मालूमात की कमी की वज़े से कुछ खास नहीं कर पाते है मगबूजा कश्मीर में आज भी काश्टकारों के हाथ में महज मेहनत होती है बाकर सब, मौसम, कीडों और हुकमरानों पर मुरह सिर होता है मौाश्रे में नॉर्मल बच्चों की तरह ऑटीज्म की परिशानियों से जूचते बच्चों को आगे बढ़ने के मवाके हासिल हो सके इस सिम्त में वियासिती हुकोमत की जानिप से कई मुस्बत एकदमात उठाए जाते रहे हैं फिर चाहिए स्पेशल स्कूलों में दाखिला देने की बात हो या फिर समाच में पेंटिंग और दीगर आर्ट वर्क कॉम्पेटिशन्स के जरिए इन्हें आपस में एक दूसरे से जोडने की बात हो हुकोमत की तवज्जो ऐसी सरगर्मियों पर मर्कूज रहती है जिन से इन खास बच्चों को दूसरे बच्चों की तरह ही बराबर का मौका मिल सके रंगों के जरिए लोगों को किस तरहां बेदार किया जा सकता है इसका जवाब स्रीनगर में बेमीना इलाके में स्पेशल आर्ट कॉम्पेशन के दौरान देखने को मिला जहां वाइट ग्लोबल ट्रस्ट और वॉलिंटरी मेडिकेर सुसाइटी नामी समाजी इदारों के मुश्टरक तावन से मनकिदा आर्टिस्टिक नॉट आर्टिस्टिक पेंटिंग मुकाबले में आसपास के स्कू हमने मिलने का मौका देना था हमारा जो जूरी है वो जजज करेगा उनके आर्ट पीसिस और आर्टिस्टिक नॉट आर्टिस्टिक के नाम से ही जाहिर हो जाता है कि कैसे इस प्रोग्राम के जरिए स्कूली बच्चों और आर्टिस्टिंग से मतासिरा बच्चों को एक साथ जोडने के लिहासे ये पहल क जिसमें स्कूली बच्चों ने कैन्वेस पर रंगों के जरीए अपने ख्यालात को नसिर उतारा, बलके इसके जरीए इन खास बच्चों को खुश रखने की कोशिशों को अन्जाम दिया गया. बेमीना इलाके में मुनकिदा पेंटिंग के इस खास मुकाबले की एहमियत इस लिहास से भी बढ़ जाती है कि इसके जरीए ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस बात की मालुमात फरहम कराए गएं कि इन खास बच्चों की चोटी चोटी जरूरियात दूसरे आम बच्चों से मुक्तलिफ होती हैं. जिस से वो समाज में अलग न रहे बलके इनकी परवरिष दूसरे बच्चों की तरहा हो सके. मैंने जैसे कॉंपिटिशन देखें बागी के मुकाबले यह बहुत डिफरेंट था यहां का टॉपिक डिफरेंट था जैसे आर्टिस्टिक इस नोट आर्टिस्टिक इसके लिए हमने अलग आप देखा बहुत सारे बच्चों ने अलग अलग टाइप की पेंटिंग्स थी और सिंपल जो यहां पर मनौर्मल बच्चे भी आए थे जिसे हम सब के बीच में इंटराक्शन हुआ और उसे एक इंटरेस्ट पैदा हुआ मरकजी और रियासती हुकूमतों की यही कोशिश रही है कि रियासत में बच्चों खास तोर से ऐसे जिसमानी और जहनी तोर पर माज़ूर बच्चों को सीखने और मालूमात हासिल करने का बेहतर मौका मिले स्रीनगर मौनकिदा पैंटिंग मुकाबले में शिर्कत कर रहे बच्चे बहुत ही लुथ अंदोज हुए और उम्मी जाहिर की कि मुस्तक्बिल में भी ऐसे प्रोग्राम्स वक्तन फवक्तन मौनकिद होते रहेंगे नाजरीन इसी के साथ हमें दीजे अजासत अगली हफ़ते इसी दिर इसी वक्त फिर होगी मुलाकात तब तक के लिए नमस्कार खुदा हाफिस